हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज है रिपब्लिक डे और अभी टाइम हो रहा है सुबह के करीबन सात बज रहे हैं और बुलबुल का आज स्कूल जल्दी जाना है, करीबन आठ बजे उसको स्कूल जाना है। तो उसको उठा दिए, वो तैयार हो रही है और मैं कर रही हूँ यहाँ पर फटाफट उसके टिफ़िन की तैयारी, क्योंकि वैसे तो आज पूरा दिन स्कूल नहीं लगेगा, सुबह सुबह का सिर्फ फंक्शन है, पर बच्चों को अपना लंच साथ लेकर जाना है। तो बस फटाफट मैं तैयारी कर रही हूँ उसके टिफ़िन की और टिफ़िन में मैं आज उसके लिए बना रही हूँ सैंडविच, क्योंकि बुलबुल मैडम की डिमांड है कि आज उसको सैंडविच लेके जाना है स्कूल में। तो बस जल्दी जल्दी उठी सुबह में, इस इतनी ठंडी सुबह में आज बहुत ज़्यादा ठंड है और जैसे संक्रांति पर स्पेशल ठंड होती है ना, उसी तरह से छब्बीस जनवरी पर भी ना बहुत ज़्यादा ठंड होती है, क्योंकि उस दिन बच्चों को स्कूल जल्दी जाना होता है, इसी वजह से शायद <laughs> काफ़ी सालों से मैं ये चीज़ नोटिस कर रही हूँ। जब हम लोग छोटे थे तो भी बहुत ज़्यादा ठंड होती थी।
जा रही हूँ छब्बीस जनवरी में, लेकिन ये मैंने पहना है और स्कूल में टाई उतरवाई जाएगी, बेल्ट उतरवाया जाएगा, कोट उतरवाया जाएगा और शर्ट उतरवाया जाएगा और उसके बाद ये सिर्फ़ ये वाइट दिखेगा और कुछ को ऑरेंज दिखेगा और कुछ का वो दिखेगा ग्रीन। एंड अभी मैंने बना लिया है हेयर स्टाइल और नेक्स्ट कोई हेयर स्टाइल नहीं लग रही होगी।
काजल लगाऊँ क्या? काजल।
काजल नहीं यार, मेरे को बस आईलाइनर लगा दे।
तो और कुछ नहीं लगाना?
आईलाइनर, ये लिपस्टिक बोलते हैं ना, और ये जो भी आई स्टिक है।
तो लिपस्टिक
तीन तीन टोपी लगा रखी थी
अरे यार।
एक टोपी थोड़ी है।
मम्मू के।
पूरा किस लिए खोली है लिपस्टिक को? ला। तू खा जाएगी बेटा तब तक तो लिपस्टिक वहाँ पहुँचे। वहाँ मैडम करेंगी तुम्हारा मेकअप इससे से तो।
नहीं करेंगी, तेरे को पता है।
ऐसे रखना है।
मैं एक पे ग्रीन लगा दूँ।
ठीक है ना?
क्या लग रहा है?
रुक एक बार।
<laughs> रेड लगा दी मम्मा।
बंद करा। दिखा अब दिखा। एक साइड आगे खोल। सही है क्या? एक साइड ब्लैक होगी एक साइड ग्रीन होगी।
सही है।
लड़के लगा के आती है।
कब लगा के आती है?
लगा के आती है।
इतना बहुत होता है बेटा मेकअप।
नहीं। नो आईलाइनर आईलाइनर लगा चल छोड़ो फिर चलते हैं।
चलो।
दोनों पति पत्नी लगे हुए हैं बेटी को तैयार करने में रिपब्लिक डे के लिए। <laughs> पतिदेव भी पूरी हेल्प कर रहे हैं मेरी और देख भी रहे थे जब मैं बुलबुल का मेकअप कर रही थी तो वो देख रहे थे गौर से कि मैं क्या मेकअप कर रही हूँ। मुझे बाद में जब मैं वीडियो एडिट कर रही थी ना, मुझे बड़ी हँसी आ रही थी, ऐसे देख रहे थे जैसे सीख रहे हो। खैर बुलबुल को तैयार कर दिया, हल्का फुल्का सा मेकअप करवाया उसने क्योंकि उसकी मैडम ने कहा था स्कूल में। और बस हाथों में इसने चूड़ियाँ पहनी है तिरंगी और परफॉर्मेंस है इसका जिसने भी पार्टिसिपेट किया है। और सबसे गंदी बात स्कूल की मुझे ये लगी कि पेरेंट्स अलाउड नहीं है स्कूल में और सिर्फ बच्चों का और स्कूल वालों का ही फंक्शन है, पेरेंट्स वहाँ पे अलाउड नहीं है। मेरा तो बहुत मन था कि मैं जाऊँ बुलबुल का और डांस आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ कि किस तरह से वहाँ पे प्रोग्राम होता है, पर अलाउड ही नहीं था। तो फिर मैंने कहा चलो छोड़ो कोई नहीं। तो बुलबुल चली गई है स्कूल और मैं हो गई हूँ नहा के तैयार क्योंकि आज है वसंत पंचमी भी, तो हम करेंगे अब अपनी पूजा पाठ। और बस मैंने यहाँ पे और आज येलो कलर की साड़ी पहनी है क्योंकि वसंत पंचमी है ना। और आज मैंने क्या मतलब सड़क पे जो भी जा रहे थे सारी लेडीज़ सबने है ना मतलब पहन रखी थी आज येलो कलर की साड़ी, साड़ी सूट मतलब सब पहनते हैं आज के दिन। और बस मैं यहाँ पे लग गई हूँ पूजा की तैयारी में। और पीला कुछ भी बना लेते हैं तो मैं यहाँ पे आज पीले चावल बनाऊँगी। जर्दा भी बोलते हैं उनको, पीले चावल बोल दो, मीठे चावल बोल दो, कुछ भी बोल दो, तो हर साल यही बनते हैं और मैं हर साल यही बनाती हूँ। पिछले साल <laughs> मैंने यही बनाए थे। तो बस मैंने चावल चढ़ा दिए और सुबह आज उठते ही सीधा मैं बुलबुल का टिफ़िन बनाने लग गई और फिर उसके बाद मैंने फटाफट घर की साफ़ सफाई की। तो आज मेरा सुबह का नींबू पानी छूट ही गया, मैंने पिया ही नहीं। तो अब मुझे टाइम मिला है तो मैंने सोचा कोई नहीं, अब दस मिनट आराम से बैठ के धूप में धूप सेक लेते हैं और अपना नींबू पानी पी लेते हैं, तब तक चावल बन जाएंगे। तो पहले मैंने वाइट चावल बनाया और अब इनको मैं बना दूँगी मीठे चावल। और मैंने थोड़े से ज़्यादा बना लिए वाइट चावल क्योंकि इन्हीं चावल को मैं मीठा बना दूँगी और बुलबुल मीठे चावल खाएगी नहीं तो फिर मैं और दिन में इनको नमकीन बना दूँगी। इसको प्याज और मटर वाले चावल पसंद है। तो बस यहाँ पे घी लिया है थोड़ा सा मैंने मीठे चावल बनाने के लिए और उसमें ये चावल डाल दिया। चावल है ना मैंने बहुत ज़्यादा पकाए नहीं है, थोड़ा सा मैंने अध पका रखा है इसको, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा पका देंगे और फिर उनको अगर मीठा करेंगे ना तो ये फिर पूरे टूट जाएंगे। तो जब भी बनाओ तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखो जो फर्स्ट टाइम बना रहे हैं। बाकी तो सबको पता ही होगा यार, पर मैं बता रही हूँ, ठीक है। पहले मुझे भी पता नहीं था, पर मेरे सासू माँ बनाते थे तो वो उन्होंने बताया था कि आधा पक्का रखो ताकि फिर जब पकाओ ना तो फिर ज़्यादा टूटे ना ये। तो बस घी में थोड़ी देर इनको भून लेंगे और उसके बाद मैंने कलर डाल दिया फ़ूड कलर, और थोड़ी सी इलायची ऐड कर देंगे इसमें और फिर मेवे ऐड कर देंगे और चीनी डाल देंगे। हाँ, बस पहले थोड़ी देर घी में भून लिया है, चीनी भी डाल दी है मैंने, सारी चीज़ें साथ ही डाल देनी है। मतलब बहुत ज़्यादा इजी है ये, सबसे इजी मीठा है बनाना। मीठे चावल जो है वो बनाना सबसे ज़्यादा इजी है, कोई भी बना सकता है। तो बस यहाँ पे मैंने और मीठे चावल बना दिए हैं <clears throat> और बस अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर मेवे। तो आप लोग किस तरह से वसंत पंचमी मनाते हो मुझे ज़रूर बताना। और आज रिपब्लिक डे और वसंत पंचमी दोनों एक साथ आए हैं तो अच्छा लग रहा है ना, दो दो त्यौहार है एक साथ। बस और इधर में मैंने अब डाल दिए चावल बनने के बाद थोड़े से मेवे, ज़्यादा कुछ नहीं डाला है, थोड़े से ही रखे थे, थे ही नहीं ज़्यादा। पीछे थे मेरे पास बादाम काजू वगैरह थोड़े से, वो मैंने गुड्डू को भेज दिए थे, तो मेरे पास जितने थे बस वही डाल दिए, वरना खूब सारे मेवे डाल दो तो और भी अच्छे लगते हैं। और थोड़ी सी मैंने डाल दी इसमें गुलाब की पत्तियाँ, और ये तैयार हो गई है हमारी भोग। और दो प्लेट में लगा रही हूँ, एक लड्डू गोपाल जी के लिए और एक सरस्वती माता के लिए, क्योंकि आज के दिन सरस्वती माता की पूजा की जाती है। तो बस अब कर लेते हैं पूजा पाठ। और आज लाइट नहीं है, परेशान हो गई हूँ मैं तो दो तीन दिन से मेरे घर में लाइट की यही प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि नीचे काम चल रहा है ना तो ऊपर भी लाइट इधर उधर हो रही है, क्योंकि तार तो सेम ही है ना जुड़े हुए ऊपर और नीचे के। तो जब भी वो लाइट का कुछ काम करते हैं तो लाइट ऑफ कर देते हैं, नीचे का मतलब पूरा कनेक्शन ही बंद कर देते हैं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। चलो पर कोई नहीं, अभी तो आज आज का काम है, कल पूरा हो जाएगा वो काम। तो बस यहाँ पर हो गई है हमारी पूजा बसंत पंचमी की छोटी सी, बस इसी तरह से करते हैं। और आज मेरे लड्डू गोपाल जी ने भी और येलो येलो ड्रेस पहनी, येलो केसरिया जो भी मतलब इस तरह के कपड़े पहनने चाहिए तो पहन लिए।
मम्मी शाम को करूँगी होमवर्क, अभी अभी आई हूँ, मेरे को डांटो मत वरना देख लेना। और फ्रेंड्स को एक चीज कहना तो भूल ही गई,
क्या?
हैप्पी छब्बीस जनवरी।
Republic day.
हाँ छब्बीस जनवरी भी बोलते हैं।
हैप्पी रिपब्लिक डे बोल दो।
Happy Republic day.
बुलबुल आ गई थी आज स्कूल से जल्दी, करीबन बारह साढ़े बारह बजे उसका फंक्शन हो गया था। और उसके बाद बुलबुल को छोड़ा मैंने ताई जी के घर और मैं आ गई हूँ पार्लर में। हाँ जी, थोड़ा सा बाहर जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, तो मैंने सोचा थोड़ा सा अपना Makeover करा लिया जाए। तो हेयर कट करवा रही हूँ, ज़्यादा तो नहीं करवा रही हूँ हेयर कट, बस फ्रंट कट मैंने ली है और पीछे से थोड़ा सा ट्रिम करवाया है, क्योंकि इतने लंबे बाल है तो और कोई स्टाइल मेरा करवाने का मन नहीं करता। मन तो बहुत करता है पर फिर मुझे ऐसा लगता है मेरे बाल बहुत ज़्यादा छोटे हो जाएंगे, इतने लंबे, इतनी मुश्किल से मैंने बाल बढ़ाए हैं। तो बस पार्लर में आज थोड़ा सा मैं अपना Makeover कराने आ गई हूँ। और हाँ जी, कल मैंने जिस ब्लॉग में बताया था कि हम कहीं जा रहे हैं तो काफ़ी सारे और सब्सक्राइबर है जो बोल रहे थे कि दीदी शादी की जाने की तैयारी हो रही है, कुछ ने कहा कि कहीं जा रहे हो, किसने कुछ बोला। तो हाँ जी, हम जा रहे हैं, शादी की तैयारियाँ नहीं है ये, हम जा रहे हैं घूमने। और हाँ, हिल स्टेशन पे जा रहे हैं। कौन से हिल स्टेशन पे जा रहे हैं वो अभी आपको नहीं बताऊंगी, वो अभी भी मैं सस्पेंस रखूंगी, जब मैं पहुंच जाऊंगी ना तब आप लोगों को बताऊंगी। और <clears throat> अच्छा लगा आप सब लोगों ने और इतने सारे कमेंट किए। और हाँ, कुछ लोगों ने अच्छे कमेंट किए, कुछ लोगों ने गलत कमेंट भी किए, कुछ लोगों ने <laughs> पर वही है, जितने लोग उतनी बातें। खैर, कुछ लोगों ने पूछा कि गुड्डू के लिए आपने कोई भी ख़रीदारी नहीं की है, तो गुड्डू नहीं जा रही है कि नहीं जी, गुड्डू हमारे साथ नहीं जा रही है। गुड्डू ना तो हमारे साथ घूमने जा रही है और ना ही गुड्डू शादी में जाएगी। भाई की शादी में भी गुड्डू नहीं आएगी, क्योंकि वो अपनी पढ़ाई को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है। और हालांकि मुझे बुरा तो लग रहा है कि वो नहीं जा रही है हमारे साथ, ना तो भाई की शादी में जा रही है ना घूमने जा रही है, पर वही है कि देखो ठीक है, बच्चा अगर इतना अपनी पढ़ाई को इम्पोर्टेंस दे रहा है, देखो अगर कुछ अचीव करना है अगर हमें अपनी लाइफ में तो कुछ चीज़ें हमें छोड़नी ही पड़ती है। तो गुड्डू ये चीज़ जो है बहुत अच्छे से समझती है, वो बहुत ज़्यादा समझदार है। तो उसने मना कर दिया कि मम्मी मैं दो साल के लिए मुझे भूल जाओ कि मैं कहीं जाऊँगी आप लोगों के साथ या कुछ भी करूँगी, मेरे पास पूरी ज़िंदगी पड़ी है ये सब चीज़ें करने के लिए, पर अभी मैं मेरा टाइम जो है वेस्ट नहीं करना चाहती बिल्कुल भी। उसने ये बात कही जब मैंने उसको बोला ना कि हमारे साथ चल, तो मुझे अच्छा भी लगा कि वो इतनी समझदार है, वो समझ रही है। <clears throat> तो इसलिए गुड्डू हमारे साथ नहीं जा रही है। पर कुछ लोग ये चीज़ समझने के लिए तैयार ही नहीं है, मतलब लोगों को बहाना <laughs> चाहिए मुझे ताने मारने का। और कल भी कुछ कमेंट ऐसा आए, मतलब कुछ लोगों ने तो सिंपली पूछा था कि गुड्डू नहीं जा रही है आपके साथ, गुड्डू के लिए आपने कपड़े क्यों नहीं खरीदे। एक दो कमेंट ऐसे आए कि <clears throat> खुद के लिए कपड़े इतने सारे खरीदे हैं और पति के लिए सिर्फ एक जैकेट, कितनी बेकार है ये। <laughs> और कुछ कमेंट ऐसे, कुछ एक दो कमेंट ये थे कि गुड्डू के लिए तो कुछ भी नहीं खरीदा, अपनी बेटी से ये प्यार ही नहीं करती है, गुड्डू के लिए कभी कुछ नहीं लेती है। हाँ जी, तो ठीक है, नहीं करती अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं क्या ही बोलूँ। तो फिर मैंने वो कमेंट जो है वहाँ से रिमूव कर दिए थे और उन लोगों को मैंने ब्लॉक भी कर दिया, ठीक है। मैं रोज़ करीबन एक या दो लोगों को जो है अपनी आईडी, अपनी जो आईडी है, यूट्यूब आईडी है, उससे ब्लॉक करती हूँ, क्योंकि इस तरह के कमेंट मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। यार ठीक है, प्यार से देखो व्लॉग, मैं प्यार से व्लॉग बनाती हूँ और सामने वाले को बोलने का मौका तो दो। मैंने कल शायद मैं बताना भूल गई थी वीडियो में, तो कम से कम आप नेक्स्ट वीडियो का वेट तो करो कि क्या मैं कहना चाह रही हूँ। आप खुद से ही अपने आप से ही और ये चीज़ें सोचने लग जाते हो कि मैं प्यार नहीं करती हूँ बेटी से, इस वजह से मैं उसके लिए कपड़े नहीं खरीद रही हूँ, मैं उससे नफ़रत करती हूँ। <laughs> मतलब इस हद तक कोई बोल सकता है क्या? मेरी समझ से बाहर है ये सारी चीज़ें। खैर चलो कोई नहीं, ऐसे लोगों को मैं नहीं रखना चाहती, उन लोगों को मैंने ब्लॉक ही कर दिया है। बट हाँ, जिन्होंने प्यार से पूछा था मुझसे कि गुड्डू क्यों नहीं जा रही है, गुड्डू के लिए आपने क्यों कपड़े नहीं लिए, तो उनको मैंने जवाब दे दिया है। और बाकी अच्छा खासा आज मैंने अपना और करवा लिया सब कुछ जो भी करवाना था। और जो जहाँ पे मैं हमेशा जाती हूँ वहीं पार्लर में मैं गई थी, अल्फ़ा makeover, हमारे यहाँ का बड़ा अच्छा पार्लर है। तो वहाँ पे मैंने अपना फेशियल वगैरह करवाया, हेयर कट करवाया। वैसे तो मैं नहीं करवाती हूँ, साल में एक दो बार ही करवाती हूँ जब मुझे कहीं जाना होता है, वरना तो मैं अपनी जो है होम रेमेडीज़, अपना जो घर के घरेलू नुस्खे होते हैं ना, उन्हीं से अपने आप को संवारने की कोशिश करती हूँ। आपने देखा ही होगा मैं चेहरे पे कुछ ना कुछ लगाती रहती हूँ, तो मुझे ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं होती इन सब चीज़ों की। तो बस पार्लर से घर आ गई थी, घर आके बुलबुल को खाना वाना दिया और उसके बाद आ गई हूँ शूज़ लेने के लिए। कपड़े तो ले लिए पर जूते तो लिए ही नहीं <laughs> क्योंकि हिल स्टेशन पे जा रहे हैं तो वहाँ पे जूते भी ज़रूरी है। तो ये चीज़ मैंने ऑनलाइन नहीं ली थी क्योंकि ऑनलाइन मुझे ध्यान ही नहीं रहा कि मुझे चाहिए भी। फिर कल पतिदेव ने मुझे याद दिलाया कि तुझे जूते तो लिए ही नहीं, तो बस अब हम आ गए हैं यहाँ पे शूज़ लेने के लिए मेरे लिए। और ज़्यादा कुछ अच्छे तो नहीं थे पर ठीक है, अब इतना टाइम है भी नहीं कि मैं और कहीं से ढूंढ के ले पाऊँ या ऑनलाइन मंगा पाऊँ। तो जो भी थे मुझे यही समझ में आ रहे थे तो यहीं से फिर मैं ले रही हूँ अपने लिए शूज़। और वैसे मैं घर पे कभी जूते वगैरह पहनती नहीं हूँ इतने, एक जोड़ी है मेरे पास तो वो घर पे ही मैं घूमती रहती हूँ तो पहनती रहती हूँ। साड़ी के नीचे जूते कभी पहनने की ज़रूरत मुझे पड़ी नहीं तो मेरे पास शूज़ थे ही नहीं, इस वजह से मैं नए ले रही हूँ। और ये भी वही है कि मैं तो सिर्फ घूमने जाऊँगी तब पहनूँगी, बाद में तो ये जो गुड्डू ही पहनने वाली है। मुझे और गुड्डू को एक ही साइज़ आता है शूज़ का, तो मैं थोड़ा सा ये भी देख रही थी कि मैं पहन लूँ और उसके बाद जो है गुड्डू पहन लेगी अगर उसका मन होगा तो, और बाकी फिर वरना जो है मैं और घर पे ही मुझे तो पहनने पड़ेंगे क्योंकि साड़ी के नीचे तो शूज़ अच्छे नहीं लगते, <laughs> अजीब से लगेंगे ये स्पोर्ट्स जो शूज़ है। और काफ़ी तरह के उन्होंने दिखाए थे भैया ने, तो उनमें से एक मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब घर जाने के बाद आप लोगों को दिखाऊंगी। और अभी टाइम हो रहा है शाम के करीबन सवा छः बज रहे हैं। बुलबुल ट्यूशन पढ़ रही थी अपनी मैम से, तो बस उसको घर पे छोड़ के और हम आ गए थे शूज़ लेने के लिए। और ठंडी हवा चल रही है आज इतनी ज़बरदस्त, बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है। और तो जी shopping अभी तक चली रही है हमारी, जब तक घर से निकलेंगे नहीं तब तक कुछ ना कुछ रह ही जाएगा, कभी सॉक्स रह जाएंगे, कभी कुछ रह जाएंगे। और आप सब लोग ने बड़ा इतना मतलब अपने दिल से सबने कमेंट किए कि दीदी यहाँ जा रहे हो, यहाँ जा रहे हो। किसी ने पूछा कि दीदी बताओ कहाँ जा रहे हो, तो अभी नहीं बताऊंगी, जब घर से निकल जाएंगे ना तब आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। खैर बस अब आ गई हूँ घर पे, और आते ही जो अंधेरा हो गया था, लाइट ऑन करने लगी थी, तब मैं तब मुझे ध्यान आया कि चलो आप लोगों को दिखा देती हूँ कि घर पे क्या काम हुआ है। तो घर पे ये नया काम हुआ है। ये हमारे जो स्विच बोर्ड थे ना नीचे वाले घर के, सारे बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे थे, इनमें दीमक लग गई थी। पहले जो है जितने भी गेट है, क्योंकि घर काफ़ी पुराना है, जो नीचे का घर है काफ़ी पुराना है, तो इनके जो गेट थे पहले गेट पे दीमक लग गई थी, तो वो सही करवाए थे पिछले साल। और अभी जो है ये जो स्विच बोर्ड है ना उसमें भी दीमक लग गई थी, तो सारे स्विच बोर्ड जो है यहाँ पे चेंज हुए हैं, तो ये सारा काम हुआ है। और इसमें चारों तरफ ये सीमेंट लगी हुई है अभी तो, तो अभी कुछ दिनों बाद जो है कलर भी होगा तो पूरा घर जो है बिल्कुल चेंज हो जाएगा। और किसी ने कहा था कि पूरा टूर दो नीचे वाले घर का भी, तो वो मैं पहले दे चुकी हूँ यार, तो अब दोबारा तो क्या ही दिखाऊँ, तो बस ऐसे ही मैं थोड़ी सी आप लोगों को झलकियाँ दिखा रही थी।
मम्मी अभी शूज़ की shopping करके आई है और मेरे को नहीं लेके गई।
तेरा क्या काम था जब मेरे को शूज़ मेरे लेने थे? तेरा को काम था?
ये मेरे मुँह से भी बड़े कितने?
पता है कितने के हैं? थ्री हंड्रेड फिफ्टी तीन सौ पचास रुपए के शूज़ है ये, तीन सौ पचास रुपए इतने सस्ते। <laughs> इतने ज़्यादा सस्ते शूज़ हैं।
सस्ते होते हैं ये।
और क्या सस्ते ही होते हैं। आज अपनों ने येलो येलो पहना है, बोला आज बसंत पंचमी इसलिए, है ना?
आज वो भी तो है रिपब्लिक डे। रिपब्लिक डे का मतलब क्या होता है समझाओ फ्रेंड्स
रिपब्लिक डे का मतलब होता है
फ्रेंड्स को समझाओ, मेरे को मत
इंडिपेंडेंस डे तो होता है जिस दिन अपना देश आज़ाद हुआ था।
पता है, वो तो मेरे को आज स्पीच में मिली, आज हाँ तो वो तो मेरे को पता है।
रिपब्लिक डे होता है जिस दिन अपने देश का संविधान बना था।
जो ठीक है ठीक है।
मतलब नियम और कानून बने थे कि देश में ये चीज़ होएगी, ये चीज़ नहीं होगी।
तो फ्रेंड्स में से जो भी मेरी फ्रेंड्स हैं, वो कमेंट करके बता देना मम्मी को कि इस बारे में आज हमको स्पीच भी मिली थी प्रिंसिपल मैम की तरफ़ से।
तो फिर मुझे क्यों पूछ रही है? मैं बहुत बता दूँगी, मैं भी स्पीच दे सकती हूँ इस टॉपिक पे तो मैंने बहुत सुना है।
मेरी मर्ज़ी।
चलो सुबह तो हम भूल गए तो अभी आप सब लोगों को विश कर रहे हैं हैप्पी वसंत पंचमी और happy Republic Day to all my YouTube family.
और happy Republic day
चलो और इसी के साथ करेंगे
पूरी दुनिया को ट्वेंटी सिक्स जनवरी मुबारक हो।
ओके ठीक है। इसी के साथ करेंगे इस वीडियो को यही पर एंड फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, राधे राधे।
पहले मैं पहले मैं पहले मैं पहले मैं पहले मैं। सो फ्रेंड्स इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले व्लॉग में। और जब तक अगला व्लॉग आ रहा है, इनको धक्का लगा के दूस अभी अरे यार, जब।
राधे।